Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। आज के VIDEO LECTURE में हम डिटेल में स्टडी करेंगे पांच सबसे अच्छी दांतों के संक्रमण की दवा के बारे में कि उसमें स्पेशली आपके, अ, मसूड़ों में जो है वो सूजन देखने को मिलती है, वहाँ पे संक्रमण यानी कि बैक्टीरियल INFECTION फैलता है और काफ़ी सारे कॉम्प्लिकेशंस देखने को मिलते हैं, जैसे कि, अ, वहाँ पे आपको जो है वो सूजन देखने को मिलती है कि जिसको हम इन्फ्लेमेशन कहते हैं, और काफ़ी दर्द भी होता है और कई बार INFECTION ज़्यादा फैलने से वहाँ से, अ, इस तरह से खून भी बाहर आता है। यहाँ पे आप देखो कि जो सूजन देखने को मिलेगी आपको, अ, दांत और मसूड़े के आसपास, और वहाँ पे काफ़ी पेन होता है। फिर दांतों में सड़न होने लगती है, INFECTION और ज़्यादा फैलता है, काफ़ी दर्द होता है, आपके, अ, दांतों के आसपास आपको काफ़ी दर्द फील होता है, ओरल कैविटी में दर्द फील होता है। किसी चीज़ को चबाने से या फिर आप ठंडा पानी पीते हैं तो भी आपको जो है वो काफ़ी दर्द महसूस होता है। इवन कुछ खाना खाने के दौरान, अ, जस्ट आप चबाते हैं या फिर पानी पीते हैं ठंडा, या फिर फूड, अ, पार्टिकल्स वहाँ पे, अ, टच होते हैं तो भी आपको काफ़ी दर्द का महसूस होता है। तो उसका इलाज कैसे करें, पांच सबसे दव-, अच्छी दवाइयाँ कौन सी है, तो उसके बारे में जानते हैं। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Subscribe करें हमारा चैनल, सीखिए अलग-अलग बीमारियों के बारे में कि जैसे आज हम यहाँ पे DENTAL INFECTION के बारे में सीखेंगे, ऐसे ही मेडिसिन कोर्स में सीखे अलग-अलग बीमारियों के बारे में, दवाइयों के बारे में, उनके use, dose, side effect, warning, contraindication, एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो ये कोर्स ज्वाइन करने के लिए हमें 9016312020 पर ज़रूर से आप हमें व्हाट्सएप करें। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो DENTAL INFECTION वाले के ऐसा प्रॉब्लम कि जिसके अंदर आपकी जो दांतों का जो स्ट्रक्चर है और उनका जो फंक्शन है वो चेंज होता है, और ये होने के बहुत सारे अलग-अलग रीजंस होते हैं, और उसमें से एक प्राइमरी रीज़न होता है कि, अ, बैक्टीरिया के द्वारा हुआ INFECTION, या फिर आप अच्छे से आपके दांत साफ नहीं करते, पुअर हाइजीन रखते हैं, दांतों को अच्छे से क्लीन नहीं करते, दिन में दो बार ब्रश नहीं करते, तो ऐसे रीज़न सर के कारण और DENTAL INFECTION हो सकता है। तो उसमें डैमेज क्या होता है सबसे पहले, तो जब भी समझे कि आपको टीथ में INFECTION होता है तो आपकी जो, अ, दांतों का जो ऊपरी परत की जिसको हम इनेमल कहते हैं वो जो है वो डैमेज होता है, और जिसके कारण आपको दर्द का एहसास जो है वो ज़्यादा होता है। इनेमल के साथ साथ ये जो डेंटिन होता है, नीचे जो पल्प का भाग होता है वो भी डैमेज होता है, और फिर, अ, वो INFECTION आपके जो नर्व एंड ब्लड वेसल्स होती है वहाँ तक फैस-, पहुँचता है, जिसके कारण जब ब्लड वेसल्स डैमेज होती है तो वहाँ से खून आना शुरू हो जाता है, और, अ, न्यूरॉन्स के डैमेज होने के कारण या फिर वहाँ पे वहाँ तक INFECTION फैलने से आपको काफ़ी ज़्यादा दर्द होता है, पेन के सेंसेशन जो है वो काफ़ी, अ, बढ़ जाते हैं, दांतों में सड़न होने लगती है, कैविटीज़ बढ़ जाती है, जो मसूड़े होते हैं जिसको गम्स कहते हैं, उसके आसपास जो वो सूजन देखने को मिलती है और pulp dentin, blood vessels, neuron वगैरह जो है वो डैमेज होते हैं। तो ये क्यों होता है? तो जैसे मैंने अभी आपको कहा कि जो बैक्टीरिया के कारण INFECTION होता है वो धीरे धीरे नीचे तक फैलता है और उसके कारण ऐसा होता है पुअर डेंटल हाइजीन, अच्छे से आप दांत साफ नहीं करते, दिन में दो बार मिनिमम ब्रश करना चाहिए, बट आप नहीं करते कि एक आप सुबह ब्रश करते एक रात को करते, वो आप नहीं करते तो ये प्रॉब्लम हो सकता है। आपके डाइट के अंदर शुगर की मात्रा काफ़ी कम है, ज़्यादा है, सॉरी हाई शुगर डाइट, मतलब कि काफ़ी ज़्यादा शुगर खाते हैं या फिर आप ज़्यादा स्वीट चीज़ें लेते हैं कि ईटिंग एक्सेसिव स्वीट, तो ये दोनों ध्यान रखें कि काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में मीठा खाने से या फिर शुगर वाली डाइट आपकी काफ़ी ज़्यादा है तो उसके कारण भी आपको दांतों में INFECTION हो सकता है। और अगर आप सोडा ज़्यादा लेते हैं तो भी DENTAL INFECTION के चांसेस बढ़ जाते हैं। तो रीज़न्स कुछ ऐसे और भी है, जैसे कि आपके दांत जो है वो काफ़ी सेंसिटिव है, गम्स मतलब कि मसूड़ों में कोई डिसीज़ होती है, और टूथ इम्पैक्टेड मतलब कि एक दांत जो है वो दूसरे दांत से इम्पैक्ट करता है, मतलब कि यहाँ पे आप देखो कि ये वाला दांत का नंबर एक दे, ये दो, तो यहाँ पे इन दोनों के बीच में ये पॉइंट पे इम्पैक्ट हो रहा है। इसी तरह से यहाँ पे देखो ये दो दांत एक दूसरे से इम्पैक्ट कर रहे हैं, तो उसके कारण भी ये प्रॉब्लम हो सकता है। टूथ का जो पल्प होता है वहाँ पे इन्फ्लेमेशन है, और पस फॉर्मेशन हुआ है आपके मसूड़ों के अंदर, दांतों में सड़न है, Abscesses है या फिर दांतों में क्रैक है। तो सभी रीजन क्या होता है कि वहाँ पे जब भी आप कुछ खाना खाते हैं तो उसके पार्टिकल वहाँ पे जमा हो जाते हैं और वहाँ पे धीरे धीरे सड़न होने लगती है और आपके दांत जो है वो डैमेज होने लगते हैं, वहाँ पे INFECTION होता है और पेनफुल कंडीशन प्रोड्यूस होती है। तो सिम्टम ये है कि अगर आपको DENTAL INFECTION है तो उसके कारण आपको बुखार भी आएगा और आपको काफ़ी दर्द होगा दांतों में, थ्रॉम्बिंग टूथेक जो कहते हैं हम कि बहुत ही सीवियर दांतों में दर्द होता है, उसके कारण आपके दांतों के आसपास सूजन देखने को मिलेगी, आपके जो चीक्स होते हैं वहाँ पे भी कई बार सूजन देखने को मिले, और ठंडी या फिर गर्म चीज़ों से सेंसिटिविटी जो है वह काफ़ी बढ़ जाती है कि आप कोई ज़्यादा गर्म चीज़ भी नहीं खा सकते, ज़्यादा ठंडी भी नहीं खा सकते। फिर आ, कुछ भी प्रेशर पड़ता है दांतों में कि समझो कि कुछ खाना खाते हैं आप, चबाने का ट्राई करते हैं तो काफ़ी प्रॉब्लम होती है। और जैसे मैंने अभी आपको कहा कि आपके फेस या फिर आपके जो चीक्स है, आपके गाल या फिर आपके चेहरे पे सूजन देखने को मिलती है इसके कारण। तो पांच सबसे अच्छे दवाइयों के ऑप्शंस क्या है? तो सबसे पहला बेस्ट ऑप्शन है पेन किलर्स, क्योंकि एनाल्जेसिक दवाइयाँ ज़रूर से यूज़ करनी पड़ती है कि दांत के जो दर्द को कम करने के लिए। तो पेन रिलीवर्स का एक सबसे इम्पोर्टेंट ऑप्शन है। सेकंड है जो बैक्टीरियल INFECTION फैलता है कि जो बैक्टीरिया वहाँ पे अपनी ग्रोथ कर रहे हैं उनकी ग्रोथ को कम करना ज़रूरी है। तो दूसरा एक बेस्ट मेडिसिन रहेगी वो है एंटीबायोटिक्स। तीसरा है dental analgesic जो दवाई आती है स्पेशल, वो एक ऑप्शन है। चौथा, आप सॉल्ट वाटर से गार्गलिंग कर सकते हैं, तो ये एक ऑप्शन है। और पांचवा COLD COMPRESS, मतलब कि समझो कि आपको यहाँ पे दांत दर्द हो रहा है अंदर की ओर, तो उस जगह पे आप COLD COMPRESS मतलब कि जो कोल्ड वाटर बैग जो आती है उससे वहाँ पे आप जो है वो सेक सकते हैं। और ठंडे पानी की जो पाउच आता है कि यहाँ पे आप देखो कि ये जो पाउच दिखाया गया है उससे COLD COMPRESS भी दे सकते हैं कि जिससे आपका दर्द जो है वो कम हो। और अगर ये पांचों ऑप्शन काम नहीं करते तो आपके पास आखिरी ऑप्शन रहता है DENTAL SURGERY का। तो पेन किलर में बहुत सारे हैं, जैसे कि नॉन ओपिएड पेन किलर या फिर non steroidal anti inflammatory drugs जैसे कि paracetamol है। तो ये मेडिकेशन आप खा सकते हैं कि अगर आपको दर्द है तो मैक्सिमम दिन में तीन बार जो वो 500 सौ एम जी का ये जो टैबलेट है वो पेशेंट खा सकता है उसके डोज के हिसाब से। फिर दूसरे एक बेस्ट ऑप्शन है Aceclofenac का या फिर Diclofenac का भी ऑप्शन है कि जो सूजन भी कम करता है और दर्द भी कम करने का काम करता है। या फिर इनके जो कॉम्बिनेशंस आते हैं कि paracetamol, Aceclofenac, सेराटियोपेप्टिडेज या फिर Diclofenac और paracetamol का कॉम्बिनेशन भी पेशेंट खा सकता है। ये दवाइयाँ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स कर सकती है, जैसे कि इनडाइजेशन, स्टमक में अल्सर करवा सकती है, सिर दर्द, ड्राउसीनेस, डिजीनेस जैसा फील करना, एलर्जिक रिएक्शन, आप बीमार हो रहे हैं ऐसा फील हो, या फिर अचानक से आपको दस्त हो जाए। तो ये कुछ साइड इफ़ेक्ट्स करती है ये पेन किलर दवाइयाँ। दूसरा ऑप्शन है एंटीबायोटिक्स का, जैसे कि पेनिसिलिन क्लास के Ampicillin या फिर amoxicillin, और उसमें समझो कि आप ये कॉम्बिनेशन यूज़ करेंगे amoxicillin के साथ पोटेशियम क्लेवुलेनेट का, तो वो जो है वो आपको काफ़ी राहत देता है कि आपका बैक्टीरियल INFECTION कम होता है और साथ में आप कॉम्बिनेशन में पेन किलर भी खाते हैं तो आपका दर्द भी कम होता है और संक्रमण कम होने से आपको काफ़ी ज़्यादा आराम मिलता है। अगर आप Ampicillin और एम्पो amoxicillin यूज़ नहीं कर सकते, अगर आपको पेनिसिलिन की एलर्जी है तो आपके लिए सेफालोस्पोरिन या फिर दूसरे एंटीबायोटिक समझो कि आप पेनिसिलिन नहीं खा सकते तो सेफालोस्पोरिन सेफालोस्पोरिन भी समझो कि आप नहीं ले सकते, जैसे कि Ceftriaxone है, सेफेपिन है, सेफ्यूरोक्सिम एक्सेटिल है। तो आपके पास metronidazole का ऑप्शन रहता है कि आप समझो कि पेनिसिलिन या फिर सेफालोस्पोरिन की आपको एलर्जी है, कॉन्ट्राइंडिकेशंस में है आपके लिए, तो आप जो है वो metronidazole भी ले सकते थे। ये भी एक बेस्ट ऑप्शन है कि ये जो 200 हंड्रेड एम जी की जो टैबलेट है वो दिन में पेशेंट दो बार लेगा तो वो इनफ रहेगा उसके INFECTION को ट्रीट करने पर। तो इस तरह से एंटीबायोटिक्स यूज़ की जा सकती है। फिर आप यहाँ पे आप देखो कि amoxicillin देख रहे हैं, Ampicillin, Azythromycin का भी ऑप्शन रहता है कि Ampicillin या फिर amoxicillin, Cefixime या फिर Ceftriaxone, Azythromycin या फिर Erythromycin या फिर Doxycycline. तो ये जो हमने डिस्कस किए एंटीबायोटिक्स, ये सभी में से आ, कोई एक कि एंटीबायोटिक्स में क्या होता है कि कई बार लोगों को एलर्जी होती है कि कुछ लोगों को समझो कि amoxicillin की एलर्जी है तो Ampicillin भी नहीं खा सकता, तो उस वक्त वो Azythromycin ले सकता है। Because penicillin की एलर्जी हो तो आप Cefixime भी नहीं खा सकते because दोनों सिमिलर मेडिकेशन से। तो आपके पास Azythromycin या फिर Doxycycline का ऑप्शन रहता है। फिर अगर समझो कि आप Azythromycin ले सक नहीं ले सकते तो ये सब ऑप्शन आपके लिए जो है वो ओपन रहते हैं। अब ये दवाइयाँ कुछ साइड इफ़ेक्ट्स कर सकती हैं एंटीबायोटिक्स से, इसलिए तो उनके कारण नोज़िया वॉमिटिंग हो सकती है, आपको दस्त हो सकते हैं, पेट में दर्द होना, सिर दर्द, स्किन के ऊपर रैशेस, वजाइनल इचिंग या फिर डिस्चार्ज, या फिर ये दवाइयाँ जो है वो आपके शरीर के अंदर कमजोरी ला सकती है, फटीग जो हम कहते हैं, वीकनेस वगैरह। तो वीडियो के बीच में आपको बता दूं कि जो हमने मनोरंजन के पर्पज़ से एक नई चैनल स्टार्ट की है उसको ज़रूर से सब्सक्राइब करें और सपोर्ट करें, जिसका नाम है Hollywood to Hindi explain. Link description box में मिल जाएगी। अब आप एंटीबायोटिक्स भी खा रहे हैं, पेन किलर्स भी ले रहे हैं, बट डायरेक्टली जो टूथेक के लिए कि जहाँ पे दांत में आपको जिस जगह पे दर्द हो रहा है वहाँ पे आप जो है वो Clove oil, जिसको लौंग का तेल भी हम कहते हैं, वो भी आप वहाँ पे लगा सकते हैं, उससे मालिश कर सकते हैं आपके चेहरे के भाग पे या फिर डायरेक्टली मसूड़ों के आसपास, कि वो एक dental analgesic के तौर पे काम करता है कि जिसके अंदर जो एक यूजेनॉल करके एक इंग्रेडिएंट रहता है वो एक नेचुरल एनेस्थेटिक के तौर पे काम करता है कि जिससे आपका दर्द जो है वो काफ़ी कम होता है और आपको दर्द में से राहत मिलती है, काफ़ी आराम मिलता है। तो ये भी आप एक कर सकते हैं, तो ये भी एक तीसरा कॉम्बिनेशन में आप यूज़ कर सकते हैं। फिर दांत दर्द के दौरान आपको सॉल्ट वाटर से ज़रूर गार्गलिंग करना है, मतलब कि एक ग्लास जितना पानी लीजिए, उसमें आप एक चम्मच या फिर आधी चम्मच जितना सॉल्ट डालिए और उससे जो है वो गार्गलिंग करें। और ये थोड़ा सा गुनगुना पानी लीजिए, ज़्यादा ठंडा भी नहीं, बहुत ज़्यादा गर्म भी नहीं, गुनगुने पानी से आप जो है वो इस तरह से गार्गलिंग करें और उसको फिर स्पीड कर देना है कि उसको आपको स्वेलो नहीं करना है, उसको सिर्फ और सिर्फ गार्गलिंग करना है। पांचवा बेस्ट ऑप्शन है साथों साथ COLD COMPRESS, कि आप देखो कि ये जो कोल्ड वाटर की जो एक बैग आती है जिसके अंदर आप ठंडा पानी भरते हैं या फिर उसके अंदर बर्फ़ भरते हैं और उससे आपके जो अफेक्टेड एरिया के जिस साइड आपको ज़्यादा दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है, तो वहाँ पे आप अच्छे से जो है वो मसाज जैसा करते हैं, वहाँ पे सेकते हैं कि जिससे आपकी सूजन भी कम होती है और दर्द भी जो है वो कम होता है। कि ये काफ़ी इफ़ेक्टिव टेक्निक रहती है जिसको कहा जाता है COLD COMPRESS. अलग आप अगर आपके पास ऐसे बैग नहीं है तो सिंपल आप जो आइस बर्फ़ है उसको किसी कपड़े में लपेट के भी डायरेक्टली आपको जहाँ पे ज़्यादा पेन हो रहा है, सूजन है, वहाँ पे COLD COMPRESS दे सकते हैं। अगर ये पांचों ऑप्शन से आप ठीक नहीं हो रहे तो क्या कर सकते हैं, तो आपको जो है वो DENTAL SURGERY ज़रूर से करानी पड़ती है कि जिससे अंदर अलग अलग मेडिकल प्रोसीजर्स होते हैं, जैसे कि रूट कैनाल ट्रीटमेंट का एक ऑप्शन रहता है, या फिर वहाँ पे जो है वो प्रॉपर एरिया को क्लीन करके मॉडिफाइंग डेंटिशन भी किया जाता है, या फिर सर्जरी करके जो टीथ है कि जिसके कारण आपको ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा है उसको जो है वो निकाला भी जाता है। तो ये एक आपके आपके पास आखिरी ऑप्शन बनता है अगर आगे के मेडिकेशंस काम नहीं करती तो। ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स में अलग अलग दवाइयों के बारे में, अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार, कौन सी दवा यूज़ करते हैं, dose, side effect, warning, contraindication एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करें PHARMAROCKS के ऐप पर, व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero number पे। साथ ही हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Good luck and all the best.